Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखने वाले हैं हिंदी। हिंदी में हमने पिछली वीडियो दी थी जिसमें आपको मैंने स्वर और व्यंजनों के प्रकार बताए थे, कौन-कौन से स्वर हैं और कितने प्रकार के व्यंजन होते हैं, उन प्रकारों का वर्णन किया था। और मैंने ये कहा था कि अगली वीडियो हमारी उच्चारण स्थान से संबंधित होगी। तो यहाँ पे देखिए, मैं एक तालिका बनाकर लेकर आई हूँ जिसमें आपको एक तरफ वर्ण है और दूसरे तरफ उनका स्थान है कि वो कहाँ से उच्चरित होते हैं और उन्हें किस तरह का वर्ण कहा जाता है। तो देखिए, मैंने यहाँ पे लिया है सबसे पहले अ, आ और क वर्ग। क, ख, ग, घ, ग वर्ग में से होता है उस वर्ग के पांचों अक्षर। तो क वर्ग अगर हम कहें तो क, ख, ग, घ आ जाते हैं और प्लस ह और विसर्ग, ह शब्द और विसर्ग जो दो बिंदी होती है अक्षर के पीछे, वो विसर्ग आपके कहाँ से बोले जाते हैं? कंठ और जीभ का जो निचला हिस्सा है वहाँ से बोला जाता है, इसलिए इन्हें कंठ वर्ण कहा जाता है। प्रश्न कैसा आएगा? प्रश्न आएगा कि कंठ वर्ण है कौन सा। आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, वहां से पूछा जाएगा कौन सा कंठ वर्ण है, या फिर ये पूछा जाएगा कि कौन सा कंठ वर्ण नहीं है। तो ये आपको ध्यान देना है कि आपके कौन से अक्षर कंठ वर्णीय हैं, कंठ से उच्चरित होने वाले हैं। फिर अगला है हमारा ई, छोटी ई और बड़ी ई और च वर्ग, यानी कि च, छ, ज, झ और प्लस य और ये आपका स। ये किस में आता है? तालु और जीभ से बोले जाते हैं, जिसके कारण इसे तालव्य कहा जाता है। आपने पढ़ा भी होगा, जब हम ये वाला स बोलते हैं तो कहते हैं तालव्य स, और षटकोण वाला जब बोलते हैं तो कहते हैं मूर्धन्य स। क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनका उच्चारण स्थान ही वह है जिसके कारण इनका नाम ही मूर्धन्य कहा गया। अगला है री और ट वर्ग, यानी कि ट, ठ, ड, ढ। और फिर देखिए दो आपके उत्क्षिप्त वर्ण थे जो मैंने आपको अतिरिक्त वर्ण के रूप में बताया था, सड़क का ड़ और पढ़ने का ढ, और प्लस र और आपका ये वाला स। क्या कहलाते हैं आपके? ये मूर्धन्य कहलाते हैं। क्यों? क्योंकि ये मूर्धा और जीभ के माध्यम से बोले जाते हैं। जब आप इन वर्णों को बोलते हैं तो आपकी जीभ अंदर की साइड थोड़ी सी टर्न होती है, जिसके कारण हम इसे मूर्धा कहते हैं। अगला हमारा त, थ, द और ल, स। त वर्ग आता है आपके त, थ, द, ध, न और ल और स। क्या आते हैं आपके? ये किसमें आते हैं आपके? दंत में आते हैं और इसका जो उच्चारण स्थान है दांत और जीभ है। फिर अगला आ जाता है छोटा उ और बड़ा उ और प वर्ग, प, फ, ब, भ, म किसमें आते हैं? देखिए इनके पंचमाक्षर यहाँ पे काउंट नहीं किए गए हैं। क्यों? क्योंकि पंचमाक्षर की गिनती जो होती है नासिका से होती है कि ये कौन से वर्ण कहलाते हैं, अनुनासिक। लेकिन ये भी ध्यान दीजिए कि अगर इनका उच्चारण स्थान की बात करें तो ये जिस वर्ग के होते हैं उस वर्ग का प्लस नासिका, दो जगह से इनका चलता है। तो ये नासिका से और मुख से बोले जाते हैं। मुख, मुख क्योंकि हम जो ऊपर के जो पांच वर्ग देख रहे हैं वो मुख के किसी भाग से है, तो वो मुख मार्ग हो जाता है और प्लस नासिका, जिसके कारण से इन्हें अनुनासिक वर्ण कहा जाता है और इनके उच्चारण स्थान दो माने जाते हैं। जैसे क, ख, ग, घ, अंग की बात करें तो कंठ और नासिका इसका उच्चारण स्थान माना जाएगा।
उसी तरह से ञ, ड़, न और म का है। तो यहाँ हम ऊपर अभी देख रहे हैं तो ऊपर में उ उ और प वर्ग, प, फ, ब, भ, म म भी आएगा। ऐसा नहीं कि यहाँ पे म नहीं माना जाएगा, म भी माना जाएगा। ये जो वर्ण है ये ओठों के होठ्स के माध्यम से बोला जाता है, इसलिए इन्हें ओष्ठ वर्ण कहा जाता है या इनका उच्चारण स्थान ओष्ठ कहा जाता है। फिर आगे आपका आ जाता है ए आई। ए आई आपके कंठ और तालु और जीभ की सहायता से बोले जाते हैं, इसलिए इन्हें कंठ तालव्य वर्ण कहा जाता है। वहीं ओ औ की बात करें तो कंठोष्ठ यानी कि कंठ और ओठ दोनों के माध्यम से बोले जाते हैं, इसलिए इन्हें कंठोष्ठ वर्ण कहे जाते हैं। वहीं व की बात कहें तो वकारस्य दंतोष्ठ यानी कि जो वक शब्द है आपका वो ओठ और दांत दोनों की सहायता से बोले जाते हैं, इसलिए इनका उच्चारण स्थान जो माना जाता है वो दंतोष्ठ माना जाता है, दांत और ओष्ठ। तो ये आपके उच्चारण स्थान है। दो तीन पॉइंट और है जो आपके इंपॉर्टेंट हो। यहाँ पे ये पॉइंट देखिए, र कैसा वर्ण है, ये एक प्रकंपित वर्ण है, ये अपने आप में एक प्रश्न के रूप में आपके एग्जाम में आएगा। प्रकंपित वर्ण है और चार ऑप्शन होंगे, वहां से आपको छांटना पड़ेगा। ल कैसा वर्ण है, पार्श्विक वर्ण है। यहाँ से भी आपको क्वेश्चन में पूछ दिया जाएगा कि पार्श्विक वर्ण कौन सा है, चार ऑप्शन होंगे, वहां से आपको छांटना होगा। फिर आ जाता है सड़क, उत्क्षिप्त या द्विगुण। इनका मैंने उच्चारण स्थान कहाँ से बताया था, मूर्धन्य कहलाते हैं। ये सड़क का ड़ है और पढ़ने का ढ है, ये दोनों उत्क्षिप्त या द्विगुण वर्ण कहलाते हैं। ये अतिरिक्त वर्ण के रूप में हिंदी वर्णमाला में काउंट होते हैं। हालांकि इनकी वर्णमाला में गिनती नहीं होती, ये अतिरिक्त वर्ण है जिनका पढ़ने में इस्तेमाल होता है, लेकिन वर्णमाला में इसकी गिनती नहीं होती। तो फ्रेंड्स यहाँ से देखिए हमने इन वर्णों के उच्चारण स्थान को देखा। वीडियो कैसी लगी एक बार कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।